जय हिंद class, a very warm welcome to all of you. This is Divanshu Pandey, faculty of GK at SSBcrackExams. आज के इस जनवरी मंथ की monthly current affairs की क्लास में आप सभी डिफेंस एस्पिरेंट्स का वेलकम है। लगातार आप सभी क्लास से जुड़ते जाइए। अथर्व, सचिन, ज्योति, शिवम, ओमकार, धनंजय, आशुतोष, अविशा और जितने भी हमारे अदर डिफेंस एस्पिरेंट्स हैं वो सभी। तो आज की क्लास आप सभी जानते हो कि काफी इंपॉर्टेंट आप सभी के लिए रहने वाली है, जहां पर हम जनवरी मंथ में अकर हुए टॉप 30 इवेंट्स को कवर करेंगे, साथ ही साथ इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस कैसे बन सकेंगे उसको भी देखेंगे। ठीक है, तो चलिए जितने भी अदर एस्पिरेंट्स हैं आप सभी उनको बुला लीजिए और कहिए कि आपकी क्लास स्टार्ट हो चुकी है। शुरुआत करते हैं आज के इस monthly current affairs क्लास की अपने क्वेश्चन ऑफ द डे के साथ। तो कल की क्लास में मैंने आपसे क्वेश्चन ऑफ द डे पूछा था कि you have to identify the missile system. बताइए यह हमारी भारतीय सेनाओं की कौन सी मिसाइल है जिसको रिपब्लिक डे परेड में इस बार आपका शोकेस किया गया था। सभी के आंसर्स आने चाहिए। अनन्या, प्रियांशु, ऋतिक, ऋषि, सचिन, सूर्यनारायण, मुकेश। चलिए सभी अपना आंसर बिल्कुल सही बता रहे हैं। ओमकार जी आंसर बिल्कुल बताइए ना, लेकिन एकदम से विकिपीडिया वो छाप ना दीजिए, ये भी थोड़ा ध्यान रखा करिए। And the correct answer is this is your BrahMos missile system. BrahMos missile system की अगर हम बात करें तो भारत का ब्रह्मास्त्र इसको कहा जाता है। ब्रह्मोस जो आपकी टर्मिनोलॉजी है वो टू वर्ड से मिलकर बनी है। एक आपका ब्रह्मपुत्र जो कि भारत की नदी है, तिब्बत से चलकर आती है, आसाम में उसका नाम ब्रह्मपुत्र के नाम से जाना जाता है, और रशिया की मोस्कोवा नदी, ठीक है, मोस्कोवा से ही आपका मॉस्को शहर उनका जो कैपिटल है वो पड़ा हुआ है। तो Brahmaputra plus Moskva equal to BrahMos, तो ये ब्रह्मपुत्र प्लस मस्कोवा, तो इससे आपका ब्रह्मोस मिसाइल का नाम पड़ा है। रशिया और इंडिया दोनों ने मिलकर इस क्रूज मिसाइल को आपका डेवलप किया है। इसके तीन वर्जन्स हमारे फोर्सेस के पास अवेलेबल हैं, जिसमें आपका लैंड वर्जन, एयर वर्जन और नेवल वर्जन आपका तीनों ही शामिल हैं। रेंज की बात कर लें तो 290 से लेकर 400 किलोमीटर तक इस मिसाइल की आपकी रेंज है।
इसको वर्ल्ड फास्टेस्ट मिसाइल भी कहा जाता है and it is a type of a cruise missile. दो तरह की मिसाइल्स होती है, पहला क्रूज, दूसरी आपकी बैलिस्टिक। क्रूज मिसाइल वैसी मिसाइल्स होती हैं जो जिनकी रेंज कम होती है लेकिन उनकी स्पीड काफी अधिक होती है। और अगर हम इनकी स्पीड की बात कर लें, जिसको हम अमूमन अपने मैक में नापते हैं, मेजर करते हैं, तो वो है आपकी 2.8 मैक, ठीक है, यानी कि आप कह सकते हो लगभग 3 मैक की रफ्तार से ये ट्रेवल किया करती है। चलिए, या ये तो था आपका क्वेश्चन ऑफ द डे का आंसर। अब शुरुआत करते हैं क्लास की। अच्छे से पूरे इवेंट्स को आप पढ़िए, हो सके तो अपने कॉपी में उसको नोट डाउन भी करते रहिए, पीडीएफ आपको क्लास के बाद मिल जाएगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं क्लास की। Air Marshal Pankaj Mohan Sinha assumes command of Indian Air Force Western Air Command. तो Western Air Command Indian Air Force की एक सबसे बड़े कमांड है ना, सबसे बड़ी कमांड है आपकी, जिसमें 16 एयर बेसिस आपके आते हैं। तो इन्होंने फर्स्ट ऑफ January 2023 को अपने इस वेस्टर्न एयर कमांड, कमांड के कमांडेंट ये बन गए हैं। एयर मार्शल जो हमारे पंकज मनोज सिन्हा हैं वो NDA पुणे से पास आउट हैं। 1985 में as a fighter pilot Indian Air Force को इन्होंने ज्वाइन किया था। Defence services staff college Wellington में जो है आपका तमिलनाडु में, वहां से भी ये ग्रेजुएटेड हैं। कैटेगरी ए के qualified flying instructor, fighter strike leader, instrument rating instructor और एग्जामिनर आपके ये रह चुके हैं, जिनके पास 4500 आवर्स का फ्लाइंग एक्सपीरियंस आपका है। साथ ही साथ विशिष्ट सेवा मेडल, अति विशिष्ट सेवा मेडल से सम्मानित हो चुके हैं। और इन्होंने एयर मार्शल एस प्रभाकरन को आपका सक्सीड किया है। एयर मार्शल एस प्रभाकरन अब रिटायर हो गए हैं और उनकी जगह पर Pankaj Mohan Sinha Western Air Command की कमांड आपकी संभाल रहे हैं। अब देख लेते हैं कि हमारे जो इंडियन एयरफोर्स है, जिनकी टोटल आपकी 7 कमांड्स है, उनकी लोकेशन कहाँ कहाँ पे है। तो हम सभी जानते हैं कि there are total 7 commands of Indian Air Force, in which 5 are operational commands and rest of 2 are the other commands. ठीक है, ऑपरेशनल कमांड सबसे पहले देखें तो जिसकी बात अभी हम कर रहे थे वेस्टर्न एयर कमांड की, वो नई दिल्ली में है आपका। ओके, कहाँ पे है? नई दिल्ली में है। नई दिल्ली की लोकेशन आप यहाँ पर देख पा रहे हो। और ये जो कमांड है आपकी, वो पूरे आप कह सकते हो कि वेस्टर्न उत्तर प्रदेश, हिमाचल, पंजाब, जम्मू कश्मीर ना, इन सभी को आपका नजर किया करती देखती है। फिर प्रयागराज में सेंट्रल कमांड है, गांधीनगर में साउथ वेस्टर्न कमांड, तिरुवनंतपुरम में सदर्न एयर कमांड, बेंगलुरु में ट्रेनिंग कमांड, नागपुर में मेंटेनेंस कमांड और शिलोंग में आपकी ईस्टर्न एयर कमांड। तो ये है हमारी इंडियन एयरफोर्स की टोटल 7 कमांड्स, जहां पर हमारी भारतीय वायुसेना पूरे भारत के हमारी वायु सीमा की सुरक्षा में प्रतिबद्ध रहा करती है। अच्छा, क्या हो गया?
Give me one minute, I am fixing the problem. ठीक है, वॉइस आ रही है, उसको भी मैं अभी एक सही कर दे रहा हूँ, वेट, बस वेट करिए, मैं प्रॉब्लम को आपका सही कर दे रहा हूँ, ठीक है, कोई चिंता नहीं करेगा। You are all warriors. YouTube को आज मैं फोन करता हूँ, रुक जाओ। अब सही है कि नहीं बच्चों बताओ?
अब बताइए मैं आपको दिख रहा हूं कि नहीं, चल रहा हूं कि नहीं? हम्म, चलिए अब बफर नहीं होगा, अब बफर नहीं होगा, ठीक है। अब मैं देख रहा हूं आपको सुनाई दे रहा हूं। तो यहां पर आपका जो नेक्स्ट इवेंट है डीआरडीओ के फाउंडेशन डे से रिलेटेड है। DRDO celebrated its 65th foundation day. तो देखिए डीआरडीओ के स्टैब्लिश्ड हुए इस साल टोटल 65 डेज आपके हो चुके हैं। फर्स्ट ऑफ जनवरी को इनकी एनिवर्सरी मनाई जाती है और डीआरडीओ ने इस बार जो है आपके हमारे फॉर्मर प्रेसिडेंट जो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम हैं उनके बस्ट के पास अपने हेडक्वार्टर जो कि डीआरडीओ भवन न्यू दिल्ली में है वहां पर अपने फाउंडेशन डे को आपका मनाया। डीआरडीओ का फुल फॉर्म हम सभी जानते हैं कि defence research and development organisation, रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन होता है, जिसकी फॉर्मेशन 1958 में की गई थी और इसको बनाने में technical development establishment Indian army की और directorate of technical development production DTDP को डिफेंस साइंस ऑर्गेनाइजेशन से मिलाया गया और डीआरडीओ बनाई गई। डीआरडीओ जब आपकी बनाई गई थी उस समय सिर्फ 10 ही आपकी लैब्स थी भारत में डीआरडीओ की, लेकिन अब मोर देन 58 लैब्स भारत में हो चुकी हैं और वो काफी बेहतर तरीके से काम भी कर रही हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो और आप सभी जानते हो कि डीआरडीओ के इंपॉर्टेंट वर्क्स होते क्या हैं, डीआरडीओ हमारा कैसे आपका काम करती है। चलिए तो अभी के जो इनके आपके चेयरमैन हैं ना, समीर कामत जी हैं, और हमारे जो डीआरडीओ के फॉर्मर चेयरमैन थे डॉक्टर जी सतीश रेड्डी, अब वो डिफेंस, अ, मिनिस्ट्री में जो है आपके जो है साइंटिफिक एडवाइजर रक्षा मंत्री के बने हुए हैं। ठीक है, सभी को क्लियर है ना हर चीज है। आगे बढ़ा जाए, Captain Shiva Chauhan becomes the first women officer to be operationally deployed in the Siachen Glacier. तो Captain Shiva Chauhan from the Corps of Engineers has been posted a frontline post in the Siachen Glacier in first such operation deployment of an women officer at the world highest battlefield. तो दुनिया की सबसे हाईएस्ट आपकी बैटलफील्ड क्या कही जाती है? सियाचिन ग्लेशियर कही जाती है। और सियाचिन ग्लेशियर में अब किसको आपका तैनात किया गया है? कैप्टन शिवा चौहान को। ठीक है, कल जैसे मैंने आपको डिफरेंस बताया था कृष्ण और कृष्णा के नाम में, वही डिफरेंस शिव और शिवा के नाम पे है। ठीक है, शिव भगवान शिव को कहा जाता है और शिवा ना माता दुर्गा को, उनका एक रूप और है शिवा करके, तो उनको कहा जाता है। तो बिल्कुल भी आप उसमें कंफ्यूजन ना होइएगा कि देखो ये तो शंकर जी यानी कि मेल का इन्होंने नाम लिया है, शिवा जो है एक फीमेल का नाम है। ठीक है, The officer was posted at the Kumar post located at altitude around 15,600 feet in the Siachen for a 3 month stint after the underwent rigorous training. तो देखिए वहां पर आपका हाई एल्टीट्यूड स्कूल भी है श्रीनगर में, कश्मीर में। साथ ही साथ जब भी किसी ऑफिसर को सियाचिन ग्लेशियर भेजा जाता है तो उसको पहले आपकी 5000, 10,000 फीट पर जो है पहले ट्रेनिंग कराई जाती है, उसके बाद ही उसको डिप्लॉय किया जाता है। लगभग 20,000 इंडियन आर्मी के सैनिक वहां पर आपके सियाचिन ग्लेशियर में डिप्लॉयड हैं, जो कि भारतीय सीमा की पाकिस्तान और चाइना से सुरक्षा किया करते हैं। तो अपने में एक काफी बड़ी बात है कि कैप्टन शिवा चौहान पहली महिला अधिकारी बनी हैं जो कि सियाचिन ग्लेशियर पे गई हुई हैं और कोर ऑफ इंजीनियर से आपकी ये आती हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगर हम देखें इस काराकोरम रेंज को, साथ ही साथ सियाचिन ग्लेशियर के मैप को, तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो ये जो रेड सर्कल से आपका निशान है ये आपका सियाचिन ग्लेशियर है। ठीक है, अब येलो पार्ट देख लो, ये अक्साई चीन है, ये भारत का ही हिस्सा था लेकिन पाकिस्तान ने चाइना को दे दिया, तो इसको अक्साई चीन के नाम से जाना जाता है। ये आपका पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर है, ये काराकोरम आपकी रेंज पूरी जाती है और हमारा पड़ोसी आपका अफगानिस्तान है। जल्द ही हम इसको भी ले लेंगे, चिंता ना करिए आप सभी।
अब नेक्स्ट इवेंट पे चलते हैं, new ballistic helmet for Sikh soldiers. तो मैंने इस पर बेस्ड एक पर्टिकुलर वीडियो भी बनाई हुई है, उसको आप इसी चैनल पर जाके देख भी सकते हैं। साथ ही साथ हमारे इंडियन आर्मी के जितने भी सिख सोल्जर्स हैं, ऑफिसर्स हैं, उनको कॉम्बैट में वो सुरक्षित रहें, उनको किसी भी तरीके की दिक्कत का सामना ना करना पड़े और वो अपने आप को दुश्मन की बुलेट से बचा सकें, इसलिए अब नए बैलिस्टिक हेलमेट को आपका तैयार किया गया है सिख सोल्जर्स के लिए, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि जो सिख समुदाय के मानने वाले लोग हैं वो पगड़ी बांधे रहते हैं अपने केश में, और इस कारण से जो नॉर्मल हेलमेट्स होते हैं वो उनके सर पर फिट आपका नहीं हो पाता है। लेकिन अब इस समस्या को भी दूर कर दिया गया है और हमारी जो सिख कम्युनिटी के सोल्जर्स हैं वो जल्द ही बैलिस्टिक हेलमेट्स जो कि भारत के द्वारा ही आपका डिजाइन किया गया है उसको अब वियर करेंगे। The Indian Army is planning to purchase as many 12,730 ballistic helmets under emergency procurement using the fast track mode. तो देखिए, टेक्नोलॉजी कहते हैं ना कि आवश्यकता ही आविष्कार की जननी है। उसी तरीके से आवश्यकता तो बिल्कुल पड़ रही थी कि हम अपने पगड़ी टर्बन के ऊपर कैसे हेलमेट को पहने, तो इस तरीके के बैलिस्टिक हेलमेट्स बना दिए गए हैं जो कि काफ़ी लाइट वेटेड रहेंगे, मजबूत रहेंगे और किसी भी टेरेन में हमारे सोल्जर्स को आसानी से वो फिट भी रहेंगे और उनको कोई भी आपका दिक्कत नहीं सहना पड़ेगा। Kanpur based company is perhaps the only one in India which has signed and developed the special helmet for the Sikh soldiers, जिनका नाम है कार्वो। कार्वो एक कंपनी है। Carvo helmets Veer is compatible with model modular accessory connector system. तो देखिए इसमें कनेक्टर सिस्टम है, जैसे कि आप नाइट विजन डिवाइस लगा सकते हो इसमें ना, माइक्रोफोन आप लगा सकते हो, तो काफी बेहतरीन टेक्नोलॉजी से आपका ये लेस है। और कावरो कंपनी है और इस हेलमेट का नाम वीर हेलमेट आपका दिया गया है। अभी जो इनिशियली जो ऑर्डर दिया गया है उसमें 8911 लार्ज हेलमेट्स मंगाए जा रहे हैं और 3819 एक्स्ट्रा लार्ज हेलमेट्स आपके मंगाए जा रहे हैं। ये सभी आपका इमरजेंसी प्रोक्योरमेंट पर आगे बढ़ेगी डील और बेहतरीन तरीके से हमारे सिख सोल्जर्स इस नए बैलिस्टिक हेलमेट्स को वियर कर पाएंगे। अगला event, successful training launch of short range ballistic missile Prithvi second. तो एसआरबीएम का फुल फॉर्म जान लीजिए, शॉर्ट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल होता है और 10 जनवरी को पृथ्वी सेकंड मिसाइल की launching integrated test range Chandipur Orissa coast से आपकी की गई थी। A well established system, Prithvi second missile has been integral part of India's nuclear deterrence. और काफी सटीक एक्यूरेसी के साथ इसने टारगेट किया। पृथ्वी जो मिसाइल्स हैं, पृथ्वी के तीन वर्जन शामिल हैं, पृथ्वी फर्स्ट, पृथ्वी सेकंड और पृथ्वी आपकी थर्ड। ठीक है, एक आर्मी के लिए, दूसरी एयरफोर्स, तीसरी नेवी के लिए। आर्मी वाली जो वर्जन है उसकी जो रेंज है 150 किलोमीटर, इंडियन एयरफोर्स की 250 किलोमीटर और इंडियन नेवी की 350 किलोमीटर ना। They are nuclear capable missile. और इन सभी मिसाइल्स को डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम के प्रोग्राम IGMDP प्रोग्राम के तहत बनाया गया है, जिसका फुल फॉर्म होता है integrated guided missile development programme. 1980s, 1983 में इसको अप्रूवल भारत सरकार के द्वारा मिली थी और इस प्रोग्राम के तहत टोटल पांच मिसाइल्स आपकी बनाई गई थी, जिसमें आकाश, पृथ्वी, अग्नि, नाग और त्रिशूल शामिल थी। Next event, Defence Acquisition Council approves acceptance of necessity for three capital acquisition proposal. तो देखिए, डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल, जिसका या कमेटी कह लीजिए आप, रक्षा अधिग्रहण समिति कहा जाता है, जिसको कौन चेयर करता है? भारत के रक्षा मंत्री के द्वारा हेड किया जाता है। और 10 जनवरी 2023 को acceptance of necessity three capital acquisition proposals के लिए इन्होंने अपनी मंजूरी दे दी है, जिसकी टोटल कॉस्ट 4276 करोड़ रुपीस आपकी आएंगी और इन सभी को बाय इंडियन कैटेगरी के तहत आपका लिया जाएगा। अब आपके क्वेश्चन होंगे क्या क्या चीजें हम इतने पैसे में खरीदेंगे। So the DAC accorded acceptance of necessity for procurement of Helina anti-guided missiles, launchers and associated support equipment which will be integrated to the advanced light helicopter. ये कौन सा हेलीकॉप्टर है आपका? ध्रुव हेलीकॉप्टर है। ये कौन सी मिसाइल है? हेलिना, जिसको हम इसका लैंड वर्जन आपका नाग मिसाइल के नाम से भी जाना जाता है, which is a type of a anti tank guided missile. Class आप सभी की स्मूथली चल रही है ना? अब अभी दो चार दिन से हम देखने को मिल रहा है कि क्लास में बीच बीच में कहीं रुकावट आ जा रही है, लेकिन एक बार उसको फिक्स कर देने पर वो सही हो जाता है। तो आप सभी थोड़ा पेशेंस बनाए रखा करिए ना। और जितने भी हमारे एस्पिरेंट्स क्लास से जुड़े हुए हैं, क्लास को आप सभी लाइक और शेयर करते जाइए। और इस मिसाइल्स को आपका इसमें लगाया जाएगा, जिससे कि हम एक बेहतरीन कैपेबिलिटी आपका प्राप्त कर सकेंगे। अब हेलिना के अलावा the DAC also accorded acceptance of necessity for procurement of vertical short range missile ना, missile system under the design and development by the DRDO. In view of the recent development along the northern borders, there is a need to focus on effective air defense weapon system which are man portable and can be deployed quickly in rugged terrain and maritime domain.
चलिए अगला आपका इवेंट काफी इंपॉर्टेंट है और इस पर बेस्ड आपके क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। Indian coast guard ship Kamla Devi commission by Indian coast guard ICG DG Virendra Singh Pathania. तो देखिए इसी मंथ में इंडियन कोस्ट गार्ड की शिप जिसका नाम कमला देवी है, और अगर हम उसकी स्पेसिफिकेशन देखें तो इसकी specification 49 metres long, 7.5 metre wide, displacement 308 tons का आपका देती है और ये मैक्सिमम स्पीड आपकी 34 नॉट्स का लेने में कैपेबल है। रॉल्स राइस का इसमें इंजन लगा हुआ है। इसको अब हमारे इंडियन कोस्ट गार्ड में आ, कह सकते हैं कि कमीशन आपका कर दिया गया है। साथ ही साथ इसमें आपके हम कह सकते हैं कि जो आर्मामेंट्स होते हैं उसको भी लगाया गया है और इस तरीके से इसको हमारे इंडियन कोस्ट गार्ड में ले आया गया। अगला आपका take a bow over 1000 Indian peacekeeper awarded United Nations Medal for outstanding service in South Sudan. तो देखिए UNMISS में हमारी इंडियन आर्म फोर्सेस भी तैनात है और यहाँ पर 5 फीमेल आर्मी पर्सनल को भी यूनाइटेड नेशंस मेडल से सम्मानित किया गया है। आप सभी जानते हो कि भारत एक ऐसा देश है जो कि सबसे ज़्यादा अपने फोर्सेस को United nation United nation mission के पीस कीपिंग मिशन में आपका डिप्लॉयड किया रहता है। Captain Karishma Khatayat an engineer was from the from one of them. Like Major Chhata, she hails from a military family. It is a great feeling to contribute to a better standard of living for people. We are here to serve. We take great pride in our engineering work. तो देखिए इंजीनियर कोर्स में लगी है जिसमें हमारी महिला अधिकारियों को भी, जिसमें 5 टोटल महिला महिला हैं, उनको भी यूनाइटेड नेशन के पीस कीपिंग मेडल से आपका अवार्ड किया गया है। अगला आपका event, captain Surabhi Jakhmola first women officer posted on foreign assignment at BRO. तो देखिए बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन जो कि इंडियन आर्मी की एक यूनिट है जो कि भारत में और भारत के बाहर भी हमारे पड़ोसी देशों में स्ट्रैटेजिक इंपॉर्टेंस की रोड्स को आपका बिल्ड किया करती है। और इस प्रकार से कैप्टन सुरभि जखमोला हमारी पहली ऑफिसर बनी हुई हैं जो कि बीआरओ की तरफ से किसी दूसरे देश में पहले कंसाइनमेंट को लेकर उनका डिप्लॉयमेंट हुआ है। ठीक है, ये कैप्टन है और इनकी डिप्लॉयमेंट कहाँ पर की गई है? भूटान में। और किस लिए की गई है? क्योंकि ये प्रोजेक्ट दंतक में शामिल है और प्रोजेक्ट दंतक का मेन एम यही है कि हम कैसे रोड्स का, ब्रिज का आपका कंस्ट्रक्शन करें। इंजीनियर कोर्स से आपकी आती हैं और इनको जो है अब बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन में से आपका भूटान में भेजा गया है। इसी प्रकार से जो अभी एक्सरसाइज वीर गार्डियन आपकी कंडक्ट की गई थी उसमें हमारी जो अवनी चतुर्वेदी थी वो भी उन्होंने अपना सुखोई 30 के कंटिंजेंट को, स्क्वाड्रन को अपना लीड किया हुआ था। अगला event, Veterans Day celebrated all across the nation. तो वेटरन डे कब हम मनाते हैं? 14 जनवरी को मनाया करते हैं। क्यों मनाते हैं? क्योंकि इसी दिन हमारे पहले commander in chief K M Cariappa ji retire हुए थे 14 जनवरी 1955 को। तो ये भी आपको पता रहना चाहिए ना। आप ये बच्चे ये तो याद कर लेते हैं कब मनाया जाता है, लेकिन क्यों मनाया जाता है, वाई कार्ड वाई क्वेश्चन आपके पास हमेशा रहना चाहिए। The celebration also witness the release of the Samman magazine, a yearly journal published by a Directorate of Indian Army Veterans covering informative articles and various topics of interest to veteran community. The Indian Air Force also released Vayu Samvedana magazine on the occasion. तो सभी हमारे तीनों ही फोर्सेस के चीफ्स शामिल थे, हमारे पूर्वभूत सैनिक ऑफिसर्स थे इस सेरेमनी में, और उन्होंने हमारे आर्म फोर्सेस वेटरन डे को कंडक्ट किया। ठीक है, 2017 से ही देश आपको मनाता चला आ रहा है। 2016 में ये कहा गया था कि हाँ हम शुरुआत करेंगे, 2016 के बाद से इसको आपका औपचारिक रूप से मनाया शुरू किया गया। अब 14 जनवरी के बाद दूसरी डेट क्या आएगी? 15 जनवरी की। 15 जनवरी हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि इस दिन भारतीय थल सेना अपना थल सेना दिवस मनाती है, और भारत के जो पहले हमारे कमांडर इन चीफ थे जिनका नाम के एम करियप्पा था, उन्होंने 15 जनवरी को उन्नीस सौ उनचास को आपका अपना पदभार संभाला था as a general of Indian army. तो इस कारण से इंडियन आर्मी अपना 15 जनवरी को थल सेना दिवस मनाती है, और इस बार हमारे इंडियन आर्मी ने सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी अपनी मनाई है। ठीक है, it is a day on which field marshal Kondarappa M Cariappa, then a lieutenant general, took over as the commandant, first commander in chief of the Indian Army from the last British commander chief General Francis Bucher in the year of 1949. तो सभी को अच्छे से पता चल गया हम क्यों मनाते हैं ना। और ब्रिटिश के जो लास्ट कमांडर थे वो कौन थे? जनरल फ्रांसिस बूचर थे। ठीक है, चलिए आगे बढ़े हम सभी। Indian Army training to now include martial arts. अब मिक्स मार्शल आर्ट हमारे इंडियन आर्मी के सभी सोल्जर्स को सिखाया जाएगा और अब ये कंपलसरी कर दी जाएगी। तो ये तो काफी अच्छी बात है ना, जितनी कला हमारे पास रहनी चाहिए वो काफी अच्छी रहती है। और आर्मी मार्शल आर्ट रूटीन में इस आपके कॉम्बैट ड्रिल्स को शामिल किया जाएगा और यूनिक और स्टैंडर्डाइज मेथड से हमारे 12 लाख जवानों को सिखाया जाएगा। The first batch of 99 instructors okay has successfully undergone 5 weeks of training at Army Institute of Physical Training, Pune. अगर क्वेश्चन पूछ ले कि आपका आर्मी इंस्टीट्यूट of physical training कहाँ पे है, तो आप कहेंगे कि महाराष्ट्र के पुणे में है। There will be an initial pool of 700 such instructor who will in turn will teach the, at the officer training academies at different regimental center for jawans. तो अच्छी बात है कि हमारे फोर्सेस पूरी तरीके से तैयार हो सकेंगे। और हम सभी जान रहे हैं कि जो मिक्स मार्शल आर्ट फॉर्म है वो चाइना के सोल्जर्स काफ़ी सीखे रहते हैं, क्योंकि जो मार्शल आर्ट फॉर्म है वुशु जिसको कहा करते हैं ना, ताइक्वांडो है, वो सभी भारत से उनका जन्म हुआ है, फिर भारत से वो चाइना की तरफ ट्रांसफर हुई हैं और भारत ने कहीं ना कहीं गलती करके जो है उसको भुला दिया है, लेकिन चाइना ने काफ़ी आपका उसमें महारत हासिल किया हुआ है। और जब आप एक बेहतरीन ट्रेनर बन जाते हो ना, 10, 15, 20 साल की जब आपकी ट्रेनिंग होती है, सिर्फ आप एक उंगली से किसी को छू कर उसको 10-15 मीटर आप पीछे धकेल देते हो, क्योंकि पूरे जो आपके एब्डोमेन में पावर रहती है उसको आप कहीं पे भी एक्यूमुलेट करके दूसरे के ऊपर यूज कर पाते हो। ठीक है, तो ऐसी कुछ उनकी ट्रेनिंग हुआ करती। बाकी आप सभी तो फिल्में देखते होंगे। Startup firm IG Drones develops India's first 5G enabled drone Sky Hawk. तो देखिए, startup firm IG Drones which was born out of Veer Surendra Sai University of Technology campus in Odisha, Sambalpur, has developed a 5G enabled drone that is capable of a vertical takeoff and landing. And its vertical takeoff, landing, launching, it can be operated by any terrain without the need of conventional runway. तो देखिए, जो Veer Surendra Sai University of Technology campus है उड़ीसापुर की, उनके द्वारा जो है इस 5G enabled drones को भी डेवलप किया गया है। और भारत चाह रहा है कि हम 2030, 2026 से लेकर 2030 तक मेनली 30,000 करोड़ का मार्केट ड्रोन का जो है उसको हम कैप्चर कर लें। ठीक है, जिससे कि अगर किसी देश को ड्रोन्स की जरूरत पड़ती तो वो हमसे खरीदे। और अब आप देखोगे कि आपके जो छोटे भाई बहन रहेंगे तो अब आपसे रेसिंग कार, वो रिमोट कंट्रोल कार नहीं मांगेंगे, वो कहेंगे कि हमको ड्रोन दिलाओ। तो खिलौने में भी आपका ड्रोन्स का मार्केट काफ़ी आगे जाएगा। इनकी प्राइस जो प्राइस हैं जो अभी काफ़ी ज़्यादा हैं वो भी आपकी थोड़ी नॉर्मलाइज की जाएंगी। अगला इवेंट नेवल एक्सरसाइज वरुण 2023। तो वरुण एक्सरसाइज का ट्वेंटी फर्स्ट एडिशन इस बार भारत और फ्रांस की नौसेना के बीच में आपका कंडक्ट किया गया वेस्टर्न सी बोर्ड में। वेस्टर्न सी बोर्ड कहाँ पे है? अरबियन सी में है। While the bilateral exercise between the two navies was initiated in 1993, it was christened as the Varun in the 2001. आप सभी जानते हैं कि जल के देवता कौन होते हैं? वरुण होते हैं। और इस कारण से इंडिया ने 2001 में इसको क्या नाम दिया? वरुण नाम दिया। और हमारे इंडियन नेवी का मोटो क्या है? शम नो वरुणः, ठीक है। May the lord of the water be auspicious unto us. The, this edition will witness the participation of indigenous guided missile steel destroyer INS Chennai, guided missile frigate INS Tej और MiG-29 fighter aircraft, Poseidon 8 Indian aircraft, ये सभी इस बार के एक्सरसाइज में इन्होंने पार्टिसिपेट किया। ये एक्सरसाइज 16 से लेकर 20 जनवरी तक आपकी चली है, ठीक है। सभी को याद हो गया ना भारत की तरफ से कौन-कौन सी शिप्स आई हैं, क्योंकि यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। अगला आपका काफी इंपॉर्टेंट इवेंट है, border security force ex DG यानी कि director general Pankaj Kumar Singh appointed deputy national security adviser of India. तो बीएसएफ के जो एक्स डीजी थे पंकज कुमार सिंह, अब इनको जो है भारत का डिप्टी एनएसए आपका बना दिया गया है और 2 साल के लिए इनका आपका पीरियड रहेगा। As per the National Security Council of Secretariat order issued on 15 January, Pankaj Singh, 1988 batch Indian police officer of the Rajasthan cadre, has been appointed on a re-employment contract for a period of 2 years with effect from the date of assumption of charge of the post or until further order, whichever is earlier. तो देख लीजिए, बेहतर अगर आप सर्विस करेंगे तो आपकी एक्सटेंशन भी की जाती है, जिससे कि आप ज़्यादा से ज़्यादा सेवा माँ भारती की कर सकें। When Singh took over the BSF on 31st August 2021, he has created a history of a son and a father holding the top post of a paramilitary force during their services. His father and retired IPS officer 1959 batch Prakash Singh had also headed the BSF from June 1993 to 1994. तो आईपीएस ऑफिसर को ही आपका बनाया जाता है। जैसे कि आप central arm police force C, CAPF की जो आपकी साल में एक बार वैकेंसी आती है, ठीक है, उसको आप फिल करते हो और अपना प्रेफरेंस बीएसएफ चुनते हो तो आपको जो है बीएसएफ दिया जाएगा। सीआईएसएफ चुनोगे सीआईएसएफ, सीआरपीएफ चुनोगे सीआरपीएफ, तो उसी में आपकी पोस्टिंग आपकी करवाई जाती है। अगला event, India remains in fourth place in the annual global fire power ranking. तो ये जो आपकी ग्लोबल फायर पावर रैंकिंग है काफी इंपॉर्टेंट है, इसको आप पढ़े रहिएगा। भारत का स्कोर क्या है, भारत की पोजीशन क्या है, टॉप 1 पर कौन है, पाकिस्तान की क्या है, चाइना की क्या है, ये सभी आप याद करे रहिए। India is rank fourth out of 145 countries considered for the annual global fire power review in 2023। और इसमें, इस पावर इंडेक्स में भारत का जो पॉइंट था, स्कोर था, वो 0.1025 था, ठीक है।
The Global Fire Power Index is based on 50 distinct factors ranging from geographical, logistical capability, जिसमें man power, land forces, air power, natural resources, naval forces, logistic, financials, ये सभी आपका इंक्लूड किया गया है। इसके बाद जो है इस लिस्ट को बनाया गया है, ठीक है। अब पहले नंबर पे अमेरिका है, दूसरे पे रशिया है, तीसरे पे चाइना है, चौथे पे भारत है, पांचवें पे यूके, छठवें पर साउथ कोरिया, सातवें पे पाकिस्तान, आठवें पे जापान, नौवें पे फ्रांस और दसवें पे इटली है। तो ये आपके टॉप टेन कंट्रीज हैं जिनकी फोर्सेस की रैंकिंग्स आप सभी देख पा रहे हो और इसको आप सभी ध्यान रखे रहिए। अगला इवेंट आपका NDRF celebrated eighteenth raising day. NDRF का फुल फॉर्म जान लीजिए, नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फोर्स होता है और इन्होंने अपनी अब अठारहवीं सालगिरह या फिर वर्षगांठ मनाई है। इनका motto saving lives and beyond रहता है। AFCAT के एग्जाम में मोटो काफी पूछता है, ठीक है, AFCAT वाले ज्यादा ध्यान देंगे। और 19 जनवरी को इनका रेजिंग डे आपका होता है और टोटल इनके 18 साल आपके हो चुके हैं। 2006 में इनको डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट के तहत आपका डिप्लॉयड किया गया था। Climates like the Orissa super cyclone in 1999, Gujarat earthquake 2001, वो आपका ओशन सुनामी 2004 में आई थी। तो एक महसूस हुआ कि हमको जो है एक पर्टिकुलर एनडीआरएफ फोर्स बनाने चाहिए जिससे कि हम अपने आपदा संबंधी कार्यों को पूरा कर सकें और लोगों को राहत पहुंचा सकें। तो देख लीजिए 18 साल अच्छे तरीके से इनके आपके बीत चुके हैं। अगला आपका इवेंट एक्सरसाइज से रिलेटेड है, लेकिन ये एक्सरसाइज आपकी एक तरह के डोमेस्टिक एक्सरसाइज है, जी हाँ, जिसका नाम है एक्सरसाइज प्रलय। तो इस एक्सरसाइज को इंडियन एयरफोर्स ने नॉर्थ ईस्ट में आपका कंडक्ट किया और चाइना बॉर्डर पर हम डिप्लॉयड रहे कि कैसे इस तैयारी को बेहतरीन तरीके से कर सकते हैं, इसलिए इस कमांड लेवल एक्सरसाइज को इंडियन एयरफोर्स ने इसी मंथ आपका किया हुआ है। अगला इवेंट फिर से एक बार एक्सरसाइज का है, लेकिन इस बार आपकी नेवी एक्सरसाइज है और आप सभी जानते हो कि सबसे ज्यादा कोई एक्सरसाइज करता है वो तो इंडियन नेवी ही करती है ना। 2022 में जितनी भी एक्सरसाइज हुई है उसको आप पढ़े रहिएगा, सब मैंने पढ़ा दिया है आपको। अब 2023 वाली देखिए आप, exercise एम्फेक्स 2023, the largest biennial, biennial का मतलब होता है दो साल में एक बार होने वाली, tri services amphibious exercise involving Indian Army, Air Force, Navy was conducted near Kakinada in Andhra Pradesh from January 17 to January 2022। 17 जनवरी से लेकर 22 जनवरी तक 2023 में ये एक्सरसाइज आपकी चली 5-6 दिन तक।
जहां पे इस एक्सरसाइज में आर्मी, नेवी, एयरफोर्स तीनों ने पार्टिसिपेट किया। एम्फेक्स का फुल फॉर्म एम्फीबियस एक्सरसाइज होता है। आंध्र प्रदेश के काकीनाडा में इस एक्सरसाइज को आपका कंडक्ट किया गया। The joint operation conducted during the exercise saw the participation of a large number of troops of the Indian Army, जैसे इंडियन आर्मी की आपकी 900 ट्रूप्स थी, यानी कि आप कह सकते हो कि एक बटालियन पूरी इसमें गई थी ना, हमारे टैंक्स गए थे, सभी चीजें इसमें आपकी इन्वॉल्व थी। और इंडियन एयरफोर्स की तरफ से जैगुआर फाइटर एयरक्राफ्ट और C one thirty J super Hercules aircraft भी इसमें आपके शामिल हुए हैं। ठीक है जी हाँ प्रदीप जी, मैं बहुत जगह पढ़ा चुका हूँ। ठीक है, सभी को समझ में आ रहा है कि नहीं? अभिषा, धनंजय, भारत, जतिया, चिंटू जी, प्रियांशु, रितिका, कुणाल, द हिंदू। क्लास को आप सभी लाइक शेयर भी करते जाइए। और इस मंथ का जो सबसे इंपॉर्टेंट कमीशनिंग हुई है वो आपकी है आईएनएस वागीर की। ठीक है, आईएनएस वागीर क्ला, कलावरी क्लास की जो स्कॉर्पियन सबमरीन है उसकी ये फिफ्थ सबमरीन है जिसको अब इंडियन नेवी में आपका कमीशन कर दिया गया है ट्वेंटी थर्ड जनवरी को नेवल डॉक यार्ड मुंबई में, जहां पर हमारी इंडियन नेवी की वेस्टर्न नेवल आपकी कमांड है। और इस सेरेमनी में जो चीफ ऑफ गेस्ट थे वो हमारे एडमिरल आर हरि कुमार जी थे। ठीक है, तो आप सभी जानते हो कि सिक्स स्कॉर्पियन क्लास की जो सबमरीन्स थी वो सभी आपकी इस बार आपकी कंडक्ट करवाई गई हैं। और टोटल सिक्स सबमरीन्स बनना था जिसमें पांच सबमरीन्स को आपका इंडक्ट कर लिया गया है और छठवीं जो सबमरीन है वो अभी अंडर ट्रायल है। इस सबमरीन को Mazagon Dock Ship Builders Limited Mumbai ने फ्रांस की फ्रेंच नेवल ग्रुप के साथ मिलकर आपको तैयार किया हुआ है। और इस ये इसका होम पोर्ट आपका वेस्टर्न नेवल आप कमांड रहेगा। आईएनएस वागीर को 12 नवंबर 2020 में लॉन्च किया गया था। प्रोजेक्ट 75 के तहत इसको आपका बनाया गया है और अब इसने सी ट्रायल को पूरा करते हुए अपने आप को कमीशन कर लिया है। अगला आपका event, DRDO's fuel cell based air independent propulsion system to soon be fitted on board INS Kalvari. तो देखिए आईएनएस कलवरी, कलवरी क्लास के तो सबमरीन हमारे पास ही हैं और धीरे धीरे करके हम सभी अपने सबमरीन्स में मेनली स्कॉर्पियन क्लास की जो हमारी डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन्स है उसमें इस एयर इंडिपेंडेंट प्रपल्शन सिस्टम को इंडक्ट करेंगे, जिससे कि हमारी सबमरीन्स ज्यादा से ज्यादा देर तक, लंबे समय तक पानी के अंदर रह के अपने सर्विलांस ऑपरेशन को पूरा कर पाएंगी और उनको किसी भी तरीके से पानी के ऊपर आने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, तो देखिए DRDO's Naval Material Research Laboratory will soon be fitted on INS Kalvari और नेवल ग्रुप फ्रांस की मदद से इसको आपका डिजाइन किया है। पूरी तरीके से इंडिजीनियस एआईपी टेक्नोलॉजी है जो कि हमारे डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन्स को लिथैलिटी आपका प्रोवाइड करेगी और इसमें हाइड्रोजन जनरेटेड सिस्टम भी आपका लगा हुआ है। तो सभी इवेंट्स मैं 23 जनवरी को पढ़ा रहा हूं। सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2023। तो देखिए दो इंस्टीट्यूशंस को यह अवार्ड आपका दिया गया है। पहला है आपका Orissa state disaster management authority and ये तो पहला हो गया। दूसरा आपका है लुंगेली फायर स्टेशन मिजोरम। इन दोनों को सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार आपका दिया गया है। आपदा प्रबंधन में, डिजास्टर मैनेजमेंट में एक्सेलेंट वर्क करने के लिए इन दोनों को ही आपका इस पुरस्कार से सम्मानित आपका भारत सरकार के द्वारा किया गया है। ये इसलिए दिया जाता है कि हम अपने आपदा प्रबंधन में किस तरीके से, किस लेवल से रेडीनेस का परिचय दे रहे हैं, हमारे पास कितने इक्विपमेंट हैं और आपदा प्रबंधन से लेकर हमारे जो काम है वो कितने अच्छे तरीके से आगे बढ़ रहे हैं। अगर कोई आपका इंस्टीट्यूशन इस अवार्ड को जीतता है तो उसको इक्यावन लाख रुपए और एक सर्टिफिकेट दिया जाता है, और अगर कोई इंडिविजुअल जीतता है तो उसको आपका पांच लाख रुपए और एक सर्टिफिकेट आपका प्रोवाइड किया जाता है। नेताजी सुभाष चंद्र बोस। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Prime minister names twenty first largest island in Andaman and Nicobar after twenty one Indian heroes. तो भारत के प्रधानमंत्री के द्वारा अंडमान निकोबार में जो टोटल 21 अननेम्ड आइलैंड्स थे उनको हमारे 21 परमवीर चक्रों के नाम पर आपका रखा गया है। और ये सेरेमनी 23 जनवरी को कंडक्ट की गई थी, जहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इसका आपका उद्घाटन किया और टोटल आपके 21 द्वीपों का नामकरण किया हुआ है, जिसमें जो अंडमान एंड निकोबार का सबसे बड़ा अननेम्ड आइलैंड है जिसका नाम है अननेम्ड आइलैंड था, उसका नाम मेजर सोमनाथ शर्मा आइलैंड रख दिया है। कैप्टन विक्रा, कैप्टन विक्रम बत्रा, मेजर शैतान सिंह, मनोज पांडे, इन सभी के नाम पर आपका ये चोटियां आपकी रखी गई हैं। ठीक है, अगर मैं आपको एक बार फोटो को जूम करके दिखा दूं तो आप यहाँ पर देख पाओगे, देख लीजिए आप। ठीक है, शैतान सिंह द्वीप, योगेंद्र द्वीप, जदुनाथ द्वीप, होशियार द्वीप, बाना द्वीप, करम सिंह द्वीप, मनोज पांडे द्वीप, खेत्रपाल द्वीप, अल्बर्ट एक्का द्वीप, सेखो द्वीप, सेखो निर्मलजीत सेखो, सोमनाथ द्वीप, मेजर सोमनाथ शर्मा पहले रेसिपिएंट आपके परमवीर चक्र के 1947 के वॉर में मिला था। पीरू द्वीप, परमेश्वरम द्वीप, राणे द्वीप, सलारिया द्वीप, विक्रम बत्रा द्वीप, संजय द्वीप, तारापुर द्वीप, अब्दुल हमीद द्वीप, धन सिंह द्वीप। ठीक है, तो ये सभी हमारे द्वीप हैं।
चलिए आगे बढ़ें। एक्सरसाइज तर्कस 2023, किसी एक्सरसाइज को आपको नहीं छोड़ना है, याद कर रखे रहिए। एक अपनी अलग से नोट्स बनाइए, जनवरी 2023 डालिए और उसमें लिखिए कि एक्सरसाइजेस इन 2023, एक पेज जनवरी का होना चाहिए, उसको भी आप बायफर्केट कर सकते हो। जैसे आप लिख लो कि एक आपका मान लो ये पेज है, ठीक है, इसमें आपने लिखा है कि जनवरी 2023 एक्सरसाइज, पहले यहाँ पे लिख लो इंडियन आर्मी, ठीक है, फिर यहाँ पे जगह छोड़ लो, फिर इंडियन एयरफोर्स लिख लो, फिर जगह छोड़ लो, फिर इंडियन नेवी लिख लो, ठीक है। इनके सामने या सामने आप लिख सकते हो इंडियन आर्मी की कितनी हुई, एयरफोर्स की कितनी हुई, नेवी की कितनी हुई। तो थोड़ा आप ना स्मार्ट वर्क करोगे, एक ही पेज में आपका हो भी जाएगा, और जब भी आप पेज ओपन करोगे आपको पता भी चल जाएगा कि कौन सी किसकी एक्सरसाइज है। जैसे कोई कह दे तरकश, तो मेरे मुंह से तो वही तरकश, आइनस तरकश हमेशा निकलता है, तो मुझे ऐसा लगेगा अरे क्या यही कोई इंडियन नेवी की एक्सरसाइज है क्या, जबकि ये आपकी एक्सरसाइज हमारे एनएसजी, नेशनल सिक्योरिटी गार्ड और यूएस की स्पेशल ऑपरेशन फोर्सेस के साथ इस बार आपकी चेन्नई में कंडक्ट की गई है। कहाँ पे कंडक्ट की गई है आपकी? चेन्नई में कंडक्ट की गई है। ब्लैक कैट कमांडो हम सभी जानते हैं 16 अक्टूबर 1984 को इनकी आपकी फॉर्मेशन की गई थी। अगला आपका एक्सरसाइज है एक्सरसाइज ट्रोपेक्स 23। तो देख लीजिए इस बार हमारी मैरीटाइम एक्सरसाइज जो ट्रोपेक्स है वो इंडियन ओशियन रीजन में आपकी चल रही है। दो साल में एक बार इसको कंडक्ट किया जाता है और इसमें हमारी army, navy, air force, coast guard सभी शामिल हैं। जनवरी मंथ से लेकर मार्च 23 तक इस एक्सरसाइज को कंडक्ट किया जाएगा। तीन महीने लंबी एक्सरसाइज चलेगी जिसमें हमारे नौसेनाओं की तरफ से डिस्ट्रॉयर, फ्रिगेट, कॉर्वेटीज इन सभी को आपका लाया जाएगा। तो सबसे बड़ी आपकी एक्सरसाइज आपकी यही हुआ करती है। तो काफी लंबे समय चलने वाली एक्सरसाइज है, इंडियन ओशन रीजन में चल रही है। अगला आपका वही जब ऐसे अभी पहले पहले बताया था मार्शल आर्ट वाला, martial art expert Dan Yashpal Singh Kalsi chosen as karate examiner for ITBP. Army में भी आपका मार्शल आर्ट सिखाया जाएगा, आईटीबीपी वालों को सिखाया जा रहा है। साथ ही साथ अब हमारे जो ट्रेनर्स होते हैं जो कि आपका कुंफू, कराटे ना, कलरी पट्टू ये सभी किया करते हैं, अब वो अपना एप्लीकेशन भी आर्मी में दे सकेंगे कि देखिए हम इंस्ट्रक्टर हैं, हम सिखा सकते हैं, उनका टेस्ट होगा तो वो भी जा सक पाएंगे, अच्छी बात रहेगी। अब देखिए इनको आपका चुना गया है और ये हमारे आईटीबीपी के जवानों को जो है आपका ट्रेन करेंगे। Yashpal Singh Kalsi is currently national commissioner of all India martial art association, ठीक है। तो ये काफ़ी बड़े मार्शल आर्ट गुरु रहे हैं, हैं भी, और इनको जो है अब आईटीबीपी के द्वारा चुना गया है कि ये हमारे जवानों को सिखाएंगे।
अगला, Veer Guardian 2023 air exercise concludes. तो 16 जनवरी से 12 जनवरी से लेकर आपका 26 जनवरी तक चलने वाली ये जो आपकी एक्सरसाइज थी वो अब पूरी तरीके से कंडक्ट हो गई है। इस एक्सरसाइज को हायाकुरी एयर बेस जापान में आपका कंडक्ट किया गया, जिसमें हमारी वायुसेना जापान की वायुसेना के साथ इस एक्सरसाइज में आपकी पार्टिसिपेट की और हमारी जो स्क्वाड्रन लीडर हैं जिनका नाम अवनी चतुर्वेदी है, उन्होंने अपने सुखोई थर्टी एम के आई की स्क्वाड्रन को लीड किया और ऐसा करने वाली ये पहली भारतीय महिला बन गई हैं। तो देख लीजिए लड़कों, होशियार रहो, ठीक है, मेहनत करिए आप सभी मन लगा के, आपका जो मन है उसको इधर उधर ना भागने दीजिए। आपने एक पिक्चर बच्चों देखी होगी, एक फोटो देखी होगी महाभारत की, जहां पर रथ है, रथ में अर्जुन बैठे हैं, उस रथ को, उस रथ के सारथी श्री कृष्ण हैं और श्री कृष्ण ने रथ को चला रहे हैं, घोड़े दौड़ रहे हैं और घोड़ों की लगाम अपने हाथ में रखी हुई है, ठीक है। वो रथ क्या है? रथ जीवन है। अर्जुन कौन है? आप हैं, मैं हूं, हम सब हैं, ठीक है। रथ पर सारथी कौन है? भगवान है, ठीक है। घोड़े क्या हैं? हमारे मन हैं और घोड़ों की लगाम हमारे पास हमेशा रहनी चाहिए, ठीक है। तो अगर उस घोड़ों की लगाम को अगर आप अपने पास रखोगे तो इधर उधर जाता रहेगा, वही लगाम आप अगर श्री कृष्ण के हाथों में रख दोगे तो वो आपको एक सही दिशा देंगे। तो इसलिए कहते हैं ना, मन को हमेशा स्टेबल रखिए, अपने पास कंट्रोल में रखिए कि उसका हम सदुपयोग कैसे कर सकें। चलिए, Republic Day parade, Republic Day parade Egyptian army contingent leads march on Kartavya Path. तो इस बार भारत ने अपना चौहत्तरवां गणतंत्र दिवस मनाया, जहां पर इजिप्ट के जो राष्ट्रपति हैं, ठीक है, प्रेसिडेंट अब्दुल फतेह अल सीसी, वो इस बार के मुख्य अतिथि भारत में बनकर आए थे और इजिप्ट की जो कंटिजेंट है उन्होंने भी रिपब्लिक डे परेड में आपका पार्टिसिपेट किया, ठीक है। और इजिप्ट और भारत दोनों ही आपके देशों ने इस बार अपनी पचहत्तर, पचहत्तरवीं वर्षगांठ अपनी दोस्ती की मनाई है। तो ये काफी एक अच्छा उद-, आ, मोटो था, हमने एक अच्छा आपका मैसेज भी दिया विश्व को कि भारत जिसके साथ रहता है उसका सम्मान उसके साथ हमेशा आपका खड़ा रहता है, ठीक है। तो आप देख सकते हो इस बार की परेड काफी अच्छी हुई भी थी। नेक्स्ट इवेंट आपका one twenty fourth birth anniversary of field marshal K M Cariappa. तो इनको तो हम बिल्कुल ना भूलें, फील्ड मार्शल रहे हैं। फील्ड मार्शल का मतलब होता है कि 5 स्टार जनरल, ठीक है। इस कॉलर पे आपके 5 स्टार्स यहाँ पर लगे होते हैं।
और इनकी बर्थ एनिवर्सरी पूरा देश 28 जनवरी को मनाता है। 18 जनवरी 1899 को ये जन्मे थे और 15 मई 1993 को इनकी आपकी मृत्यु हुई थी। तो इस प्रकार से पूरे देश ने इनकी 124वीं, अ, बर्थ एनिवर्सरी भी मनाई। अगला event exercise cyclone first concluded, ठीक है, तो देख लीजिए the joint exercise between Indian Army and Egyptian Army culminated after intense validation training. और ये एक्सरसाइज कहां पर आपकी कंडक्ट की गई थी? राजस्थान के जैसलमेर में कंडक्ट की गई थी। 14 जनवरी से लेकर 28 जनवरी तक ये एक्सरसाइज आपकी चली, जिसमें दोनों देशों की स्पेशल फोर्सेस ने इस बार आपका पार्टिसिपेट किया और एक दूसरे के साथ काफी जो बेस्ट प्रैक्टिसेस थी उसको साझा आपका किया हुआ है। ठीक है, आप सभी defence aspirant SSBcrackExams के सभी चैनल्स को इस, जैसे आप यूट्यूब चलाते हो ना, चैनल्स में जाके सभी आप हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती जाए। These are the courses which are running by the SSB Crack Exam like SSB Interview Online Course, NDA, CDS, MNS, Territorial Army and many others. सभी courses, bundles, test series available हैं। इस क्लास की पीडीएफ आप हमारे ब्लॉग टेलीग्राम चैनल पर जाके ले पाओगे। साथ ही साथ इस वॉरियर 10 कोड का आप यूज कर लें, जिससे कि आपको 10% का फ्लैट डिस्काउंट हमारे सभी कोर्सेज पे मिलता जाएगा। ठीक है, तो एक बार दम लगा के लाइक कर दीजिए। रिव्यू क्वेश्चंस की तरफ हम चलेंगे और आप सभी का जोश इस क्लास में दिखना चाहिए और इसलिए पूरे क्लास को आप फायर इमोजीज के साथ भारत माता की जय, जय हिंद के नारे के साथ भर दीजिए। ठीक है, लगना चाहिए कि हाँ डिफेंस एस्पिरेंट इस बार SSBcrackExams के ई लर्निंग पोर्टल पर आके अपनी तैयारी कर रहे हैं अपने आने वाले एग्जाम्स के लिए। तो लगातार कमेंट करते जाइए। अब इसी के साथ मैं शुरुआत करता हूं आज के इस रिव्यू क्वेश्चंस की। तो पहला क्वेश्चन है, Parakram Diwas is observed every year on which date? 22, 23, 24, 26 January. चलिए बताइए लगातार। Very good. And the correct answer of this question is option B, that is the 23rd January. ठीक है, देख लीजिए ट्वेंटी थर्ड जनवरी को 2021 से ही हम इस पराक्रम दिवस, जिसको हम इंग्लिश में वेलर डे कहते हैं, सुभाष चंद्र बोस जी की जन्म जयंती पर मनाते हैं। सुभाष चंद्र बोस जी का जन्म 23 जनवरी अठारह सौ सत्तानवे, 1897 को आपका कलकत्ता में हुआ था, उड़ीसा में हुआ था ना। For dash first women fighter pilot to lead air exercise with Japan in Veer Guardian exercise 2023, बताइए। And the right answer of this question is option B, that is the squadron leader Avani Chaturvedi ना। काफी हमारी यंग गर्ल्स को ये इंस्पायर किया करती हैं और बिल्कुल करना भी चाहिए, होना भी चाहिए। अच्छे लोगों को देखकर, उनके अच्छे कामों को देखकर हमें हमेशा ना एक अच्छा काम करने की अनुभूति होती है, उसको हमको करना भी चाहिए। अगला आपका, Indian Navy has inked an agreement with dash for acquiring an autonomous boat swarms, Cosmos, JAXA, Sagar Defence Engineering Private Limited या फिर DRDO. And the right answer of this question is option C, that is the Sagar Defence Engineering Private Limited. Dash assumes command of Indian Air Force Western Air Command, Air Marshal Pankaj Mohan Sinha, Air Marshal S Prabhakaran, Air Marshal Mohan Singh या फिर इनमें से कोई नहीं। चलिए सभी के आंसर्स आने चाहिए। क्लास काफी इंपॉर्टेंट है आपकी, आप सभी इस क्लास को बिल्कुल शेयर करिएगा ना, क्योंकि monthly current affairs की क्लास काफी इंपॉर्टेंट रहती है। कल आपकी फर्स्ट फेब है और कल सुबह 8 बजे आपकी monthly current affairs की क्लास प्रतीक सर आपकी लेंगे, ठीक है। तो उसमें पूरे जनवरी मंथ के जितने भी इंपॉर्टेंट इवेंट्स हैं उसको वो कवर करा देंगे। आप उस क्लास में भी कल रहिएगा। कल मेरी क्लास सुबह 10 बजे होगी, क्योंकि उनकी क्लास काफी लंबी चलेगी ना, इसलिए। And the correct answer is option A, Air Marshal Pankaj Mohan Sinha, ठीक है। अगला आपका, DRDO celebrates its dash foundation day on 2023। यहाँ पे 23 करना चाहिए ना, बताइए। Sixty fifth, sixty six, sixty seven, sixty eighth.
आप सभी इस सेशन को लाइक कर रहे हो कि नहीं? लाइक आप सभी करते जाइए, ठीक है। जहां कहीं भी डाउट हो बिल्कुल पूछिए। And the correct answer of this question is option A, that is the sixty fifth anniversary इस बार मनाई है 2023 में। 1958 में इनकी आपकी स्टेब्लिशमेंट करवाई गई थी ना, और मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत ये आपकी आने वाली ऑर्गेनाइजेशन है। बलयस्य मूलम विज्ञानम, strength origin is in knowledge, ठीक है, ये इनका मोटो है। The seventeenth Pravasi Bharatiya Divas convention is organise in, अब इस तो नहीं है, was organised in Mumbai, Kochi, Chennai, Indore. And the right answer is option D. देख लीजिए 9 जनवरी को गांधी जी आए थे, तब से जो हम ना अभी हाल ही में हमने ये शुरू किया है प्रवासी भारतीय दिवस, ज़्यादा साल नहीं हुए हैं, और इस बार मध्य प्रदेश इंदौर में इसको आपका कंडक्ट किया गया है। द थीम ऑफ दिस, इस बार का प्रवा-, प्रवासी भारतीय दिवस की थीम क्या रखी गई थी? Diaspora reliable partners for India's progress in Amrit Kaal, contact, always ahead on right path, none of the above. चलिए लगातार बताते जाइए आप सभी। अदिति, सनातन, अजीत, रीतिका, अनुभूति, प्रियांशु, कुणाल, मोनू, अथर्व, विशाल, और ऐसे हमारे स्टूडेंट जो कि AFCAT वाले हैं, इनरोल स्टूडेंट्स हैं ना, AFCAT की क्लास में भी लाइव रहा करिए शाम को आप सभी। सूर्य नारायण क्लास में बच्चा देख नहीं रहे हो आजकल। And the right answer is option A, diaspora reliable partners for India's progress in Amrit Kaal. ठीक है, हिंदी में कहें प्रवासी अमृत काल में भारत की प्रगति के लिए विश्वसनीय भागीदारी। चलिए आगे बढ़ें। Keel laying of the two warships of the project under construction by, अभी देखिए दो शिप्स की आपकी कील लेइंग सेरेमनी कंडक्ट की गई थी ना, मैंने पढ़ाया भी था आपको। तो किस कंपनी ने आपका इसका कंस्ट्रक्शन किया है? G R S C, M D L, H S L या फिर C S L? So the correct answer of this question is Garden, Garden Reach Shipbuilders Engineer Limited, जो कि कोलकाता बेस्ड कंपनी है। 14th Aero India show will be held in where? New Delhi, Kolkata, Bengaluru, Noida.
And the right answer of this question is option C, that is the Bengaluru. ठीक है, बेंगलुरु में हर साल आपका कंडक्ट, हर साल नहीं होता, दो साल में एक बार होता है। इस बार चौदहवां आपका एरो इंडिया शो है, येलहंका एयरफोर्स स्टेशन बेंगलुरु में आपका हुआ है, होएगा। Dash of the Corps of Indian is the first female army officer to be sent to a front line post in the Siachen Glacier. Captain Shivangi Chauhan, Captain Shiva Chauhan, Captain Shiva Singh, Captain Avani Chaturvedi. चलिए लगातार आप सभी आंसर देते जाइए। And the correct answer of this question is option B, Captain Shiva Chauhan. ठीक है, चलिए नेक्स्ट आपका Dash has announced the launch of slow smoke superior kerosene oil for the Indian Army in Jammu. DRDO, NASA, IOCL, BPCL. And the correct answer is the Bharat Petroleum Corporation Limited. Village Defence Committee belongs to, तो इस साल आप देख सकते हो ना, इस महीने काफी चर्चा में रहा है। Delhi, Jammu Kashmir, Chandigarh, Puducherry. And the correct answer is option B, Jammu and Kashmir. ठीक है, विलेज डिफेंस कमेटी ये नाइन्टीज़ के दशक में जम्मू कश्मीर में बनाई गई थी, जो उनके आपके गांव के क्षेत्र हैं जहां पर इंसर्जेंसी ज़्यादा होती है, आतंकवादी आते थे, तो वहां पर वहां के लोकल प्रशासन के मदद से जो है विलेज डिफेंस कमेटी बनाई गई थी, जहां पर, अ, लगभग पाँच से पंद्रह लोगों की कमेटी होती थी और लगभग पाँच से लेकर दस हथियार उनको दिए जाते थे ना, जिसमें आपका एस एल आर होता था कि वो अगर कोई टेररिस्ट आए तो उनसे पहले आपका निपट सकें। Successful training launch of short range ballistic missile Prithvi second was carried out from the ITR Chandipur, Marine Beach, Chennai, Juhu Beach, Mumbai या फिर आपका कच्छ गुजरात।
And the right answer of this question is option A, Integrated Test Range, Chandipur, Odisha. Ship Kamla Devi is commissioned in which force? Air Force, Coast Guard, Navy, none of the above. अभी कमला देवी जो शिप है उसको किस फोर्स में कमीशन किया गया है? And the correct answer of this question is option B. तो देखिए जो आईसीजीएस, आईसीजीएस कमला देवी है उसको डायरेक्टर जनरल वीरेंद्र सिंह पठानिया के मौजूदगी में उसको आपका कमीशन कर दिया गया है। Armed Forces Veteran Day is observed every year on 14th, 15th, 23rd January या फिर इनमें से कोई नहीं। आर्म फोर्सेस वेटरन डे हम कब मनाते हैं? पूर्व सैनिक दिवस। And the correct answer is option A, that is the 14th January. ठीक है। Which women officer the Indian India will be the first women officer to be posted a foreign assignment? कौन अब बन गई हैं जिनको फॉरेन असाइनमेंट में आपका भेजा गया है? Captain Karishma, captain Surabhi Jakhmola, captain Bhawani Singh, captain Surabhi Jalota. And the correct answer is option B, that is the captain Surabhi Jakhmola. Project Dantak के लिए इनको बी आर ओ के द्वारा भूटान में भेजा गया है। Dash Armed Forces Veteran Day celebrated across the country, fifth, sixth, seventh, eighth. तो अभी आपने देखा कि आर्म फोर्सेस वेटरन डे हम हर साल 14 जनवरी को मनाते हैं, तो इस बार कौन सा एडिशन या फिर कौन सी एनिवर्सरी आपकी मनाई गई है? तो इसका आपका जो करेक्ट आंसर है वो है option C, that is the seventh, क्योंकि 2017 में शुरुआत किया था, 2017, 18, 19, 20, 21, 22, 23, तो आपके टोटल 7 साल हो गए हैं ना। India's first 5G enabled drone Skyhawk developed by DRDO, Israeli Aerospace Industry, DRDO and NASA, IG Drones. Bharat की पहली 5G enabled drone जिसका नाम स्काई हॉक है उसको किस कंपनी के द्वारा डेवलप किया गया है?
And the correct answer is option C D, that is the IG drones. Orissa की है आपकी ये firm. Dash edition of India France bilateral naval exercise 2023 commenced. कौन सा एडिशन एक्सरसाइज वरुण का अभी हाल ही में संपन्न हुआ है भारत और आ, फ्रांस की नौसेनाओं के बीच में? Twentieth, twenty first, twenty second, twenty third. And the right answer is option B, that is the twenty first. कहाँ पे हुआ है? अरबियन सी में हुआ था ना। Which of the following INS Indian Navy ship participated in exercise Varun? Bharat की तरफ से हमारी किस शिप्स ने इस बार के एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट किया एक्सरसाइज वरुण में, आप सभी को बताना है। And the correct answer of this question is option D, that is the both A and B, that is the INS Chennai, INS Teg. इसके अलावा मिग 29 के एयरक्राफ्ट, पोसाइडन 8आई और ड्रोनियर एयरक्राफ्ट ने आपका इसमें पार्टिसिपेट आपका किया था। Who has appointed as the Deputy National Security Advisor of Bharat? Janak Singh, R S Saxena, Ajit Doval, Pankaj Kumar Singh. चलिए पूरे जोश के साथ, होश के साथ आंसर देते रहिए आप सभी। और इसका आपका जो सही उत्तर है वो है option D, that is the ex DG BSF Pankaj Kumar Singh. दो साल के लिए इनको आपका एज अ डिप्टी एनएसए किया गया है। National Disaster Response Force Raising Day observed on eighteenth, nineteenth, twentieth January या फिर twenty first January. And the correct answer of this question is option B, eighteenth January, sorry nineteenth January. और 2006 में इनकी फॉर्मेशन आपकी की गई थी डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट के तहत। India remains in dash place in the annual global fire power ranking, fourth, fifth, sixth, ninth.
And the right answer of this question is option A, that is the fourth ना। भारत चौथे स्थान पे है ना, पहले पे अमेरिका, दूसरे पे रशिया, तीसरे पे चाइना, चौथे पे भारत, पांचवे पे UK. Exercise Cyclone first conducted between India and which nation? Qatar, Oman, Egypt, Maldives. And the right answer of this question is option C, that is the Egypt. ना, दोनों देशों की स्पेशल फोर्सेस के बीच में आपका ये कंडक्ट हुआ। कहां पर हुआ है? जैसलमेर, नोएडा, औली या फिर अमृतसर। पाकिस्तान को कैसे उन्होंने टॉप सेवन पे रखा है, यही जान के मैं थोड़ा अचंभे में हूँ। ठीक है, आटा खाने को नहीं है, एक सप्ताह भी वो टिक नहीं पाएंगे युद्ध में। And the correct answer is option A, that is the Jaisalmer, Rajasthan. Exercise Pralay held in where? Sikkim, Jammu Kashmir, Arunachal Pradesh, Ladakh. ऐसे ही आप सही सही आंसर देते जाइए और आपकी प्रैक्टिस भी हो रही है। AFCAT वालों का एग्जाम आपका 20-22 दिन के बाद होगा और मैराथन क्लास भी हम चलाएंगे। जितने भी हमारे इनरोल्ड स्टूडेंट्स हैं वो अपने तैयारी और भी बेहतर करते जाएं। And the correct answer is option A, that is the Sikkim. Dash to participate for the first time in Republic Day parade ना, इनमें से कौन सी फोर्स ने सबसे पहली बार पार्टिसिपेट किया? Which force participated for the first time in the Republic Day parade? Para SF, NSG, Garud Special Forces या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका आपका करेक्ट आंसर है Garud Special Forces. Amphibious exercise is a bilateral domestic tri services या फिर इनमें से कोई नहीं। देखिए डोमेस्टिक एक्सरसाइज तो है, ठीक है। अब आप बताइए कि वैसे जब डोमेस्टिक मैंने बोल ही दिया है तो आपका ऑप्शन सी ही होगा। डोमेस्टिक तो है ही है, इसके साथ आपकी ये ट्राई सर्विस एक्सरसाइज, ठीक है, जिसमें आर्मी, नेवी, एयरफोर्स तीनों ही आपकी शामिल थी। इसका तो आंसर ही दे दिया। एक्सरसाइज तर्कस आपका भारत और यूएस स्पेशल फोर्सेस ऑपरेशन के बीच में कंडक्ट किया गया। अच्छा ये बता दो कहां पर कंडक्ट किया गया है, बताइए। एक्सरसाइज तर्कश कहां पर कंडक्ट हुई है?
और ये बताइए एक्सरसाइज एम्फेक्स 2023 कहां पर कंडक्ट हुई? कोची में, काकीनाडा में, कोंकण कोस्ट में या फिर आपका कलाम आइलैंड उड़ीसा में? And the right answer of this question is option B, that is the Kakinada, Andhra Pradesh. Indian Navy fifth stealth Scorpene class submarine dash was commissioned into the Indian Navy. Vela, Vagsheer, Vagir, Arighaat. और CDS वालों बिल्कुल तैयार रहिएगा आप सभी, क्योंकि आपके एग्जाम में भर भर के current affairs के क्वेश्चन देते हैं। NDA वाले आप भी ना, NDA में भी आपका 15 क्वेश्चन तो पूछ लिया जाता है। CDS वालों में कभी 22, कभी 24, कभी 25। And the correct answer of this question is INS Vagir. ठीक है, फिफ्थ स्कॉर्पियन क्लास आपकी पनडुब्बी थी और इसको अब कमीशन कर दिया गया है। Fuel cell based air independent propulsion system of DRDO's dash will soon be fitted on board INS Kalvari. DRDO के किस आपकी लैब ने इसको बनाया है? डीआरडीओ की हमारी कौन सी लैब या फिर कौन सी आपकी ऑर्गेनाइजेशन इसको जल्दी आईएनएस कलवरी में आपकी फिट करेगी? तो इसका आपका करेक्ट आंसर है option A, that is the Naval Materials Research Laboratory. अगला question, which forces participated in MFEX 2023 exercise? Air Force, Navy, Army, all are correct. तो आप सभी जानते हो, काफी आसान सा क्वेश्चन है। सभी फोर्सेस ने इस बार आपकी एमफेक्स एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट किया है। 2023 edition of Indian Navy exercise Tropex is currently underway in Indian Ocean region, Arabian Sea, Bay of Bengal या फिर इनमें से कोई नहीं। And the right answer of this question is option A, Indian Ocean region. January से लेकर मार्च तक आपकी चलेगी। Thirteenth National Voter Day celebrated on 25, 26, 27, 28 January. तो देखिए, राष्ट्रीय मतदाता दिवस हर साल 25 जनवरी को मनाया जाता है। इस बार आपका ये 13वां राष्ट्रीय मतदाता दिवस था, जिसका आपका थीम क्या रखा है? Nothing like voting, I vote for sure. Vote जैसा कुछ नहीं, वोट जरूर डालेंगे हम। बिल्कुल आप सभी डालिए ना।
Veer Guardian 2023 exercise took place at where? Hyakuri base, Noida air base, Tokyo air base या फिर नई दिल्ली एयर बेस? बताइए वीर गार्डियन एक्सरसाइज कहां पर आपकी कंडक्ट की गई है? And the right answer of this question is option A, Hyakuri airbase, Japan. अगला क्वेश्चन है exercise cyclone first 2023 conducted at where? इसका तो आपने जवाब अभी दिया ही है, तो ये आपका करेक्ट आंसर क्या है? जैसलमेर, राजस्थान। दोनों देशों की, इजिप्ट और भारत की स्पेशल फोर्सेस ने इस बार एक्सरसाइज साइक्लोन में पार्टिसिपेट आपका किया। फोर्टीन जनवरी से लेकर ट्वेंटी एट्थ जनवरी तक ये एक्सरसाइज जैसलमेर राजस्थान में आपकी कंडक्ट की गई थी। अब हम सभी आगे बढ़ते हैं। आप सभी SSBCrack exam के इंटरव्यू ऑनलाइन कोर्स में एनरोल होकर अपनी तैयारी को बेहतर बनाइए, जिससे कि आने वाले एग्जाम में आप रिकमेंडेशन ले सकें। समय आ गया है बच्चों आज के क्वेश्चन ऑफ द डे का। आपको क्लास कैसी लगी तो हमारे आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हो, इस वाले कमेंट बॉक्स में ना बताना, ठीक है, मेन वाले कमेंट बॉक्स में बताना, ये तो लाइव चैट वाला है, बाकी आप सभी तो होशियार हो। और आज का क्वेश्चन ऑफ द डे है, you have to identify the aircraft. जो सही बताएगा उसको मैं इस प्लेन की सवारी कराऊंगा, जो गलत बताएगा इसी प्लेन से मैं बॉम्ब गिरा दूंगा, ठीक है। इसका आंसर कल के नेक्स्ट सेशन में हम देखेंगे। कल आपकी monthly current affairs की क्लास होगी प्रतीक सर की, बिल्कुल आप मिलिएगा 10 बजे, मैं आपके साथ जुड़ूंगा। So before you wind up, I again want to tell these are the courses which are running by the SSB Crack exam. Bundles test series of all the courses are available in a very affordable price. You can download the PDF of this class from our Telegram channel. Those students who are interested in our courses, they can use this Warrior 10 code and get 10% flat discount. Jai Hind and best of luck.